आज हम बात करेंगे CRP Test के बारे में। यह एक रूटीन ब्लड टेस्ट होता है। तो देखिए, सीआरपी की फुल फॉर्म होती है सी रिएक्टिव प्रोटीन। यह एक प्रोटीन है जो कि हमारे लीवर में बनती है। जब भी हमारे शरीर में कोई इन्फेक्शन होता है तो यह सीआरपी प्रोटीन लीवर से निकलकर ब्लड में चली जाती है और उस इन्फेक्शन को कोज करने वाले बैक्टीरिया या वायरस या फंजाई से लड़ती है। इसलिए जब भी हमारे शरीर में इन्फेक्शन होता है तो हमारा सीआरपी का लेवल बढ़ जाता है। पर इस टेस्ट से हमें यह नहीं पता चलता है कि इन्फेक्शन किसका है। इसके अलावा CRP Test का यूज़ हार्ट अटैक के खतरे का पता लगाने में भी किया जाता है। देखिए, CRP Test दो तरह का होता है, high sensitive CRP Test and standard CRP Test. High sensitive CRP Test को एचएस CRP Test भी कहते हैं और ये ऐसे मरीजों के लिए कराया जाता है जिन्हें हार्ट अटैक का खतरा होता है। तो इससे हम जान सकते हैं कि उन्हें हार्ट अटैक का कितना खतरा है। जबकि नॉर्मल CRP Test या फिर स्टैंडर्ड CRP Test से हम जान सकते हैं कि किसी व्यक्ति में या किसी मरीज में कितना इन्फ्लामेशन है या इन्फेक्शन है। दोनों ही टेस्ट अलग-अलग तरीके से होते हैं और इनकी वैल्यू भी अलग-अलग आती है। तो हम जान लेते हैं कि किस टेस्ट में कितनी वैल्यू आती है। तो पहले हम बात करते हैं स्टैंडर्ड CRP Test की या फिर उस टेस्ट की जो कि इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन के लिए किया जाता है। तो देखिए, हमारी बॉडी में नॉर्मली सीआरपी की वैल्यू पाँच मिलीग्राम प्रति लीटर से कम होती है और इस पे बढ़ने पे क्या-क्या होता है जान लेते हैं। तो देखिए, यदि हमारी बॉडी में इसकी वैल्यू दस से पचास हो जाती है, यदि आपको रिपोर्ट में इसकी वैल्यू दस से पचास देखने को मिलती है तो आपको इनमें से कोई कंडीशन हो सकती है या फिर इसके अलावा और कोई कंडीशन भी हो सकती है, जैसे कि रिमेटॉइड आर्थराइटिस, वायरस का इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन। यदि किसी को प्रेगनेंसी होती है तो उस कंडीशन में भी इसकी वैल्यू बढ़ जाती है, या फिर कोई महिला बर्थ कंट्रोल पिल लेती है तो उस कंडीशन में भी इसकी वैल्यू बढ़ जाती है। यहाँ तक कि यदि किसी को किडनी डिसीज़ है या लीवर डिसीज़ है तो उसमें भी इसकी वैल्यू दस से पचास हो सकती है। मान लेते हैं कि जब इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, यानी कि पचास से सौ हो जाती है, तो क्या-क्या हो सकता है। तो देखिए, ऐसी कंडीशन में ब्लड कैंसर, मल्टीपल माइलोमा या फिर लिम्फोमा हो सकता है, या फिर ऐसी कंडीशन में आपको जो आपका सीआरपी लेवल है वो पचास से सौ के बीच में मिल सकता है। तो ये कोई एक्यूरेट नहीं है, ज़रूरी नहीं कि आपको इनमें से कोई बीमारी हो, आपको इसके अलावा और कोई कंडीशन भी हो सकती है। इसके लिए डॉक्टर्स आपको दूसरे टेस्ट कराते हैं। अब बात कर लेते हैं हाई सेंसिटिव CRP Test के बारे में, जो कि कार्डियोवैस्कुलर डिसीज़ के लिए किया जाता है। तो देखिए, नॉर्मली इसकी वैल्यू हमारी बॉडी में वन एम जी से कम होती है, लेकिन यदि ये वैल्यू बढ़ जाती है तो हमें हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो हम जान लेते हैं कि कितनी वैल्यू पर आपको कितना रिस्क हो सकता है। तो यदि किसी के, किसी का वैल्यू वन एम जी से कम आती है तो उसे हार्ट अटैक के चांसेस काफ़ी कम होते हैं या फिर लो होते हैं। और यदि किसी रिपोर्ट में आपको वन से थ्री एम जी मिलता है तो उस पेशेंट को या उस मरीज को हार्ट अटैक के एवरेज चांसेस होते हैं या फिर थोड़े कम चांसेस होते हैं। और यदि किसी को तीन एम जी से ज़्यादा मिलता है या तीन एम जी से ज़्यादा उसका लेवल रहता है तो उसे हार्ट अटैक के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इन टेस्ट द्वारा आप हार्ट अटैक की सीवियरिटी का पता लगा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही था। यदि आपको कोई डाउट रहता है या क्वेश्चन रहता है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much.